यूपी बोर्ड एक्जाम देने के बाद अब बच्चों को इंतजार है रिजल्ट का लेकिन इस बीच कई बार खबरे ऐसी भी आई कि ये 9 जून को आने वाला है अब सीम योगी ने क्या निर्देश दिये कब तक रिजल्ट आ जाएगा आईए जानते हैं इस वीडियो में ताजा रिपोर्ट्स के अनुसार यूपी बोर्ड ने दस्वी और बार्वी की परिक्षाओं की मुल्यांगन प्रक्रिया जो है वो समाप्त कर लिए जसके बाद अब बोर्ड रिजल्ट की घोशना के लिए पूरी तरह से तयार है एक बार यूपी बोर्ड के रिजल्ट जारी करने के बाद सभी स्टूडेंट्स उत्रप्रोदेश माधिमिक सुक्षा परिशत की आधिकारिक वेबसाइट यानि www.upmsp.edu.in और www.upresults.nick.in पर जाकर अपना रिजल्ट देख सकते हैं इन वेबसाइट के लावा और भी बहुत सारी वेबसाइट जिस पर आप अपने रिजल्ट को देख सकते हैं इसके लाव आपको बता देगी बोर्ड ने 10 वी और 12 वी के लिए 30 पीसदी सिल्बस में कटोती की इसके बाद बोर्ड की परिक्षाय को आयूजित किया गया खबर ऐसी भी आई कि इसके बावजूद मतलब जो सिल्बस है उसको कम करने के बाद भी जो है जो कम किया गया था उसमें से भी प्रश्ण पूछे गया है लेकिन अगर ऐसा कुछ होता है तो चिंता मत करिया इसमें जो है आपको बोनस पॉइंट्स मिले दिए यूपी बोट 2022 को उत्तीन करने के लिए भाया सभी स्टूडेंट्स को सो में से 33 नंबर लाने बहुत ही जादा आनिवार ने तो फिर आप पास नहीं उपाएंगे चात्रों को सभी विशों के नियुनतम कम से कम 33 अंग और 75 विशों में पास होना बहुत जरूरी है तो अगर आप मानलीजे किसी एक सब्जेक में फेल हुआते तो आपको जो है कमपार्टमेंट एक्जान जो है वो उसके बाद देना पड़ेगा हालगे हम चाहेंगे कि ऐसी नौबत ना है आप अच्छे अंगों के साथ आगे की फ्यूचर प्लानिंग करें लेकिन इसके लिए जरूरी है रिजल्ट और उसके लिए सीम योगी आजितनात ने अपने टीम राइन की बैठक में उत्तरप्रदेश माद्यमिक सिक्षा परिशत को कह दिया है कि प्रणाम समय से घोशित कर दिया जाए तो अब जो है कॉपी चेक हो चुकी है और किसी भी दिन रिजल्ट आ सकता है तो इंतजार करिए और अपडेट्स लेते रहे और पढ़ते ये यूपी तक की वेबसाइट इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे गया तमाम वीडियो उसको देखने के लिए आप झाल